हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Health care hub चैनल पर। आज हम वीडियो पर एक जादुई चाय के बारे में बात करते हैं जो महिलाओं की हेल्थ के साथ साथ उनको weight Loss में भी मदद करेगी। साथ ही इसके रेगुलर सेवन करने से वह अपनी उम्र से जवां भी दिखेगी। लेकिन इसकी जानकारी से पहले एक बार आपको याद दिला दूं, अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। साथ ही जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम इस जादुई चाय के बारे में बात करते हैं। यह जादुई चाय कोई और चाय नहीं है, gudhal ki chai है जो महिलाओं की हेल्थ के लिए जादुई तरीके से काम करती है। यह बढ़ती उम्र में भी 10 साल जवां दिखा सकती है। यह हिबिस्कस टी एक हर्बल टी है जो हिबिस्कस के पौधे के कुछ हिस्सों को उबलते पानी में डालकर बनाई जाती है। इस चाय के फ़ायदों की बात करें तो यह शरीर में फ्री रेडिकल्स को दूर करने में काफ़ी मदद करती है। साथ ही ब्लड प्रेशर को भी नियंत्रण में रखती है और लीवर के स्वास्थ्य को बढ़ावा देती है। साथ ही weight Loss में भी मदद मिलती है। इसमें विटामिन सी और कई अन्य एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। हिबिस्कस चाय शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है और इसलिए फ्री रेडिकल्स के निर्माण के कारण होने वाले डैमेज और बीमारी को रोकने में मदद कर सकती है। और गुड़हल का अर्क 12 सप्ताह के बाद शरीर के वजन, शरीर में चर्बी और बॉडी मास इंडेक्स को कम करता है। इस चाय को बनाने के लिए थोड़ा सा पानी पैन में डालें, फिर इसमें एक गुड़हल का फूल डालकर उबालें। साथ ही थोड़ी सी दालचीनी और एक छोटा टुकड़ा अदरक भी डालें। फिर कुछ देर उबालें और फिर इसे छानकर इसका सेवन करें। gudhal ki chai में ऐसे गुण होते हैं जो पेट की चर्बी को कम करने की शक्ति रखते हैं। इसे पीने से सेहत बिल्कुल दुरुस्त रहती है। मोटापा कम करने के उपाय के तौर पर gudhal ki chai का सेवन करना बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसका मीठा और तीखा स्वाद क्रैनबेरी की तरह होता है। इस हर्बल टी को पीने से diabetes कंट्रोल में रहती है और हाई ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल को भी नियंत्रित रखने में मदद मिलती है। साथ ही इसमें कैंसर से लड़ने के भी गुण मौजूद होते हैं।
गुड़हल का अर्क शरीर में वसा को जमने से रोकता है, इससे वजन कम होता है और कमर से लेकर कूल्हों तक की चर्बी घटती है। ये चाय हेल्दी कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म को बनाए रखने में सहायक होती है, जिससे वजन बढ़ता नहीं है। और gudhal ki chai ब्लड शुगर और इंसुलिन के लेवल को कंट्रोल करती है, जिससे कार्बोहाइड्रेट को पचाने में आसानी होती है। gudhal ki chai रोज़ाना दो या तीन बार पी सकते हैं। पेट की चर्बी घटाने और इससे मिलने वाले अन्य फ़ायदों के लिए कम से कम दो से तीन महीनों तक इस चाय का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका स्वाद बढ़ाने के लिए इसमें थोड़ी सी चीनी, अदरक, लौंग या दालचीनी मिला सकते हैं। gudhal ki chai में चीनी की जगह शहद मिलाकर पीने, पीना ज़्यादा अच्छा होता है। gudhal ki chai अन्य चाय की तलब को दूर करने के साथ साथ स्वास्थ्य को कई तरीके से फ़ायदा पहुंचाने का काम कर सकती है। हर्बल टी की दुनिया में एक खास नाम शामिल है gudhal ki chai. यह चाय कई औषधीय गुणों से समृद्ध होती है और कई शारीरिक समस्याओं पर सकारात्मक प्रभाव दिखाती है। इस खास चाय का सेवन सुबह और शाम के वक्त किया जा सकता है। और यह एक प्रकार की हर्बल चाय है, इसलिए गर्भवती महिलाएँ या फिर कोई और गंभीर समस्या से गुजर रहे व्यक्ति या फिर किसी किसी प्रकार की एलर्जी या लो ब्लड प्रेशर या फिर किडनी लीवर से और हार्ट से जुड़ी हुई कुछ तकलीफ़ें हैं तो इस चाय का इस्तेमाल बिना डॉक्टर की सलाह के बिल्कुल ना करें।